आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हमें यहाँ पे एक प्रॉब्लम दिया हुआ है, the distance between any of two tetrahedral voids formed any one any body diagonal of a closest pack structure is, जो उसकी दो टेट्राहेड्रल वॉइड्स के बीच की डिस्टेंस दी हुई है वो हमको दी हुई है x into A, where A is the edge length of closest pack structure की ए को क्या बोला है, क्लोजेस्ट। तो हमको एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। अब हम सबसे पहले यहाँ पे ये देखते हैं जो टेट्राहेड्रल वॉइड्स होती है वो किस टाइप से उसका अरेंजमेंट होता है। तो अब हम यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो टेट्राहेड्रल वॉइड्स है, टेट्राहेड्रल वॉइड्स की कहाँ कहाँ बनेगी, पहले टेट्राहेड्रल वॉइड बनेगी ए डैश पे और दूसरी बनेगी अलोंग द बॉडी डायगोनल, दूसरी बनेगी बी डैश पे। ठीक है, तो अब हम यहाँ पे देखते हैं जो इसकी जो इससे रिलेटेड कैलकुलेशन करते हैं कि जो दो टेट्राहेड्रल वॉइड्स हैं उनके बीच की डिस्टेंस कितनी होगी। तो हमको पता है जो ये यहाँ पे बॉडी डायगोनल है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे बॉडी डायगोनल, जो बॉडी डायगोनल है ए बी, ठीक है, यहाँ से ये इस इससे लेके इस पॉइंट तक का जो है बॉडी डायगोनल है। ठीक है, इसकी डिस्टेंस कितनी होती है हमको पता है क्यूब के लिए बॉडी डायगोनल कितना होता है, वो होता है रूट थ्री इंटू ए। अब distance between two tetrahedral voids, तो ये जो यहाँ पे एक टेट्राहेड्रल वॉइड्स है ए डैश पर और दूसरी टेट्राहेड्रल वॉइड्स कहाँ बनेगी, बी डैश पर। तो अब हमको यहाँ पे निकालनी है, तो यहाँ पे लिखेंगे हम distance between two tetrahedral voids की जो भी इसकी डिस्टेंस कितनी होगी वो हो जाएगी ए डैश बी डैश। तो अब इसके हम सोल्व करते हैं। तो हम यहाँ पे सबसे पहले देखते हैं कि जो इस बॉडी डायगोनल के अलोन, तो ए बी ये क्या हुआ टोटल बॉडी डायगोनल, इसमें क्या हम यहाँ पे लिख सकते हैं A A dash plus A dash B dash plus B B dash, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस हम काउंट करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे ये देख सकते हैं जो ए ए डैश डिस्टेंस हुई, तो ए ए डैश डिस्टेंस कहाँ से कहाँ तक की हो गई, यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस ए ए डैश हो चुकी है। ए बी डैश से ए डैश से बी डैश की डिस्टेंस ये हो गई और बी डैश से बी की डिस्टेंस कितनी हो गई, ये वाली हो गई। अब हम यहाँ पे लिख रहे हैं तो हमको पता है जो ये ए ए डैश है वो पूरे बॉडी डायगोनल का कितना है, वन फोर ऑफ पार्ट है। तो पूरे बॉडी डायगोनल की लेंथ कितनी है, root three two A by four, ये कितना हो गया ए ए डैश की डिस्टेंस, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस हमारे पास कितनी आ चुकी है, बॉडी डायगोनल कितना था root three into A by four. इसी टाइप से ये भी कितना है पूरे बॉडी डायगोनल का क्या है, वन वन फोर्थ पार्ट होता है, तो root three by four into A यहाँ पे लिख सकते हैं। तो हम यहाँ पे बी बी डैश की डिस्टेंस लिखेंगे फिर, तो बी बी डैश की डिस्टेंस कितनी हो गई root three A by four, और हमको बी बी डैश की डिस्टेंस मतलब ए डैश बी डैश हमको फाइंड करनी है क्योंकि दो टेट्राहेड्रल वर्ड्स की, और टोटल डिस्टेंस होती है root three A by four. जब इसको हम root three A sorry four नहीं होगा, रूट थ्री ए, तो जब हम इसको सोल्व करते हैं तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा root three A by two plus A dash B dash equals to root three into A. हमको ए डैश बी डैश की वैल्यू चाहिए, तो ये इसको जब इसको इस तरफ शिफ्ट करेंगे तो ये हमारे पास बन जाएगा root three A minus root three A by two. तो इसको जब सोल्व करेंगे तो हमारे पास क्या बनने वाला है, ए डैश बी डैश की लेंथ कितनी आ जाएगी, root three A by two. ठीक है, अब यहाँ पे ये, ये जो हुआ तो रूट थ्री ए क्या हुआ, A B total body length, मतलब बॉडी डायगोनल की लेंथ, और ये क्या हुआ वन बाई टू। अब हमसे पूछा हुआ है, उसने दिया हुआ था एक्सप्रेशन एक्स इंटू ए, मतलब ए यहाँ पे बोला था बॉडी डायगोनल की लेंथ, तो हमारे पास एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, एक्स की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे आ चुकी है वन बाय टू।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।